हेलो दोस्तों, स्वागत है आपसे कि मेरे channel the real study club में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा कि आपको कितना समय दिया जाएगा OBE exam के लिए। जब आपके OBE exam conduct करवाए जाएंगे तो कितना टाइम मिलेगा हमें एग्ज़ाम लिखने के लिए। तो देखिए, वैसे तो आप सभी को पता है कि आपने फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर के एग्ज़ाम दिए हैं तो तीन घंटे का आपका टाइम होता है और एक घंटा डाउनलोडिंग और अपलोडिंग के लिए दिया जाता है। ये सब बात आपको पता होगी कि चार घंटा तो आपका है ही है, ठीक है। तीन घंटा एग्ज़ाम के लिए और एक घंटा आपका जो डाउनलोडिंग और अपलोडिंग है उसके लिए, यानी चार घंटे आपके पास हैं, आपके खुद के अपने चार घंटे। आप चार घंटे के अंदर अपना पेपर लिख सकते हो। फिर उसके बाद दोस्तों कितना टाइम मिलेगा, अगर कोई दिक्कत होती है तो कितना टाइम दिया जाएगा आपको। तो देखिए, चार घंटे तो आपके खुद के हैं, आप कुछ भी किस टाइम भी अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो कोशिश तो यही करें कि दोस्तों जैसे कि आपका पहला आंसर हो जाए तो उसी टाइम अपलोड कर दें, फिर दूसरा हो जाए फिर उसी टाइम अपलोड कर दें, ऐसी तीसरा हो जाए तो उसी टाइम अपलोड कर दें, ठीक है, पीडीएफ बना के। अगर बाद में करते हैं तो बाद में बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिल जाती हैं। तो इसलिए दोस्तों कोशिश यही करें कि जैसे एक क्वेश्चन हो जाए उसे अपलोड कर दे तुरंत। और चार घंटे के बाद फिर आपका रिव्यू कमेटी वाला टाइम शुरू हो जाता है, यानी चार घंटे पूरे हुए फिर एक घंटा आपको रिव्यू कमेटी के लिए दिया जाता है, यानी उसमें कोई दिक्कत हुई है, अगर नेट की प्रॉब्लम हुई है तो वो रिव्यू कमेटी में चला जाएगा पाँचवा घंटा। तो जब आप पोर्टल पे अपलोड करोगे तो पीडीएफ बना के उसकी भी एक फ़ोटो क्लिक कर देना, यानी स्क्रीनशॉट ले लेना, जो भी दिक्कत आ रही थी तो पीडीएफ के पीछे लगा के उसे भेज देना, पोर्टल पे अपलोड कर देना, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, आपका जो टाइम है वो बच जाएगा उस टाइम अगर कोई दिक्कत हुई है। अगर कोई दिक्कत नहीं हुई है तो चार घंटे के अंदर ही अपलोड कर दें अपनी आंसर शीट। अगर कोई दिक्कत आ रही है तो स्क्रीनशॉट लें और उस रिव्यू कमेटी का टाइम यूज़ करें और फिर बाद में उसे पोर्टल पे ही अपलोड कर दें। अब समझ लो आपको पाँच घंटे मिल गए, एक घंटा दोस्तों आपको तब करना है यूज़ जब कोई दिक्कत आ रही है, अगर आपके पास कोई प्रूफ, अगर प्रूफ नहीं है तो चार घंटे के अंदर ही कोशिश करना, अगर प्रूफ है तो आप रिव्यू कमेटी वाला टाइम यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब पाँच घंटे के बाद भी अगर आपकी आंसर शीट नहीं अपलोड होती है तो आपको आधा घंटा और दिया जाएगा, और वो आधा घंटा आपको पोर्टल पे नहीं भेजनी, अपनी जो आंसर शीट है पोर्टल पे नहीं भेजनी, आपको मेल के द्वारा भेजनी है। पाँच घंटे के बाद आधा घंटा और मिलेगा कि आप उस आधे घंटे के अंदर मेल कर दीजिए अपनी आंसर शीट, और जो मेल है वो आपको जल्दी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और जो मेल होगी दोस्तों अलग-अलग सब्जेक्ट की अलग मेल होगी, ये ध्यान रखिए, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कि पॉलिटिकल साइंस की अलग मेल है और वो हिस्ट्री की उसी पे भेज देते हैं अपनी आंसर शीट। तो अपनी जो मेल आईडी है वो चेक कर लें कि पॉलिटिकल साइंस की कौन सी है, हिस्ट्री की कौन सी है। वैसे अलग दिन अलग मेल आपको प्रोवाइड करवाई जाती है, तो ये ध्यान रखना, आपकी जो मेल आईडी है उसका ध्यान रखें कि किस पे मुझे मेल करना है। अगर गलत मेल कर देंगे तो दोस्तों आगे दिक्कत हो जाती है फिर आपको ही। ये कोशिश करना कि जो आपकी मेल आईडी है वो ठीक तरह से चेक कर लें, और जो आधा घंटा है उसी के अंदर आपको अपनी जो आंसर शीट है मेल करनी है। जब पाँच घंटे पूरे हो जाते हैं, पाँच घंटे के पूरे होने के बाद ही तभी मेल करना है, पाँच घंटे से पहले नहीं करना है। पाँच घंटे से पहले आपको पोर्टल पे ही करना है, और जैसे ही पाँच घंटे ओवर हो जाते हैं फिर उसके बाद आप मेल कर सकते हो आधे घंटे के अंदर। ये नहीं है कि मेल भेजते ही रहो आप पूरे दिन कभी भी भेजते रहो। आधे घंटे के अंदर आपको मेल करनी ही करनी है। अगर और कोई दिक्कत आती है इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट कर देना, आपका रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। कोई भी दिक्कत आती है एग्ज़ाम के समय तो आप मैसेज कर देना इंस्टाग्राम पे या कमेंट कर देना, आपको रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। और चैनल को ज़रूर subscribe कर लेना दोस्तों, उससे आपकी हेल्प होती रहेगी हर समय, समझ लो एग्ज़ाम के समय भी अवेलेबल रहूँगा, आपकी हेल्प होती।